नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल awaajkisaanki में। आज हाजिर हूं दोस्तों मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर। जो आज की अपनी वीडियो है दोस्तों वो है मक्खी मच्छर की प्रॉब्लम, जो आजकल बहुत बड़ी बड़ी हुई है। आपके पशुओं को मच्छर और मक्खी बहुत ज़्यादा तंग कर रही है आज के मौसम में। उसके लिए मैं आपको दोस्तों उसका इलाज बताऊंगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। वीडियो बढ़िया लगी तो दोस्तों लाइक करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको इस, आपको इसका फ़ायदा हुआ या नहीं। दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। जो आजकल प्रॉब्लम बहुत बड़ी हुई है, मक्खी मच्छर आपके पशुओं को काटते हैं, जिससे आपके पशुओं के दूध पर भी बहुत प्रभाव पड़ता है। तो उसका मैं एक इलाज मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, जो मैंने यूज़ किया है उसका बहुत मेरे को फ़ायदा मिला है, आपको भी उसका फ़ायदा ज़रूर होगा। बढ़िया ये इलाज है एक। आपने दोस्तों क्या करना है, ये एक ये बताऊं मैं आपको, ये बूटॉक्स एक आती है LSD कंपनी की, ये आप देख रहे होगे बूटॉक्स LSD की आती है ये। ये आपने लेकर आनी है दोस्तों एक तो। और दूसरी है दोस्तों ये अपनी फिनाइल है, गेंडा मार्का फिनाइल है, ये अच्छी मानी जाती है। आप और भी कोई अच्छी फिनाइल ले सकते हैं, यही लें तो ये बढ़िया है दोस्तों इसका रिजल्ट। ये फिनाइल लेनी है आपने। और ये एक फुहारा है मेरे पास, ये फुहारा है, आपने ऐसा लेना तो ऐसा ले सकते हैं, ये मार्केट में आपको मिल जाएगा सौ रुपये के लमसम। और एक छोटे वाला भी आता है, आप वो भी ले सकते हैं, वो सस्ता होता है थोड़ा। ये आपने दोस्तों लेना है। और ये एक लीटर जो फिनाइल है ना, ये एक लीटर में आपको ये बूटॉक्स है जो, ये आपको बता दूं मैं बूटॉक्स, ये आपने दो से तीन एम एल डालना है एक लीटर। आप एक लीटर फिनाइल लें, इस फुहारे में डाल लें, और किसी भी फुहारे में मतलब एक लीटर डाल ली और उसमें आपने दो से तीन एम एल ये डाल लेनी है। अगर कम मक्खी मच्छर है आप दो एम एल डाल लो, नहीं तो आप तीन एम एल एक लीटर पानी में डालनी है। अगर आप दो लीटर पानी ले रहे हो तो दोस्तों आप उसमें चार एम एल डाल लो, तीन लीटर पानी ले रहे हो तो छः एम एल सात एम एल डाल लो, ठीक है दोस्तों। और इसको डाल के आपने अच्छे से इसको मिलाकर और आपने जब आपके पशुओं के ऊपर आपने इसका छिड़काव कर देना है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है भी आप पशु चाट जाएगा तो बीमार हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। ये बहुत अच्छा रिजल्ट है। आपने अपने पशुओं के ऊपर इसका छिड़काव कर देना है और आप देखेंगे दोस्तों कि ये मच्छर है जो आपके पशुओं के ऊपर नहीं बैठेगा।
दिन में आप दो बार छिड़काव कर दो। दोस्तों, एक जब आप दूध निकालते हो अपने पशुओं का तो खासकर आपको भी मक्खी और मच्छर तंग करते हैं, पशुओं को भी तंग करते हैं, पशु बार बार हिलता है, मक्खी काटती है, मच्छर काटता है। तो दोस्तों, आप ये फुहारे में डाल के रख लें। जब अपने आप अपने पशु का दूध निकालने जाएँ तो अच्छी तरह आप अपने सारे पशु के ऊपर इसका छिड़काव कर दें। तो मक्खी और जो मच्छर है वो आपके पशु के ऊपर नहीं बैठेगा और बढ़िया आपका पशु दूध देगा दोस्तों, इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है। और आजकल एक तो वो बीमारी चल रही है lumpy skin disease LSD है जो, उसके लिए उसमें भी आपको इसका फ़ायदा मिलेगा दोस्तों। वो भी अगर मक्खी और मच्छर जो बीमार पशु है उससे दूसरे पशु पर जाकर बैठता है तो इससे वो बीमारी फैलती है। तो इससे उसका भी कंट्रोल होगा दोस्तों। एक बार फिर मैं मैं बता दूँ आपको, ये दवाई है बोटॉक्स, ये देखो एमएसडी कंपनी की है ये। और ये तो आपको जो मेरे पास है ये पचास रुपये की मिल जाएगी, सिक्सटी सेवन रुपीज़ इसका एम आर पी है और ये पचास रुपये की आपको मिल जाएगी दोस्तों। इसमें अगर आपके पास ज़्यादा पशु हैं तो आप बड़ी भी ले सकते हैं। तो ये दो एम एल, दो से तीन एम एल एक लीटर इसमें डालनी है फिनाइल में, जो मेरे पास ये फिनाइल है। इसमें आपने फुहारे में डाल के अच्छे से अपने पशुओं के ऊपर छिड़काव कर देना है। दिन में एक बार कर दें और जब आप दूध निकालते हैं तो तब कर दें दोस्तों। तो इससे आपके पशुओं पर मक्खी और मच्छर ये नहीं बैठेगा, आपके पशुओं का फ़ायदा होगा दोस्तों। दोस्तों, अगर वीडियो बढ़िया लगी तो लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना दोस्तों। मैं हाजिर होऊंगा आपके लिए कोई नई वीडियो लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, thank you.